नमस्कार पुनिया बुटीक में आप से भी कस्वागत है मैं कविता पुनिया सातरूर केंटी सार से बहुत प्यारे प्यारे सूट बंड किया है कोई टाइडाई है कोई किसी तरह से है और आज एक लास्ट में एक सूट हो दिखाऊंगी वो जरूर देखना देखिए पहला सूट है सरीता सामवान का है ये सरीता जी ने थोड़ा अलग किया है इसके अंदर जैसे टाइडाई की सलवार करवाली जिग जैक जूट का कपड़ा है नैवी ब्लू और फिरोजी कलर की टाइडाई की सलवार बढ़वाई है तीन मीटर की सलवार है टाइडाई की अंदर है और ये करवाया है दूपट्टा देखो कितना प्यारा दूपट्टा बढ़वाई है इसका और दागेवाडी लेश लगवाई है सरीता जी ने ये देखो दाग्यवारी लेस है लुक देखिए इसका दूपटे का और सलवार का और इसी के साथ में करवाया है फिरोजी कलर का कमीज ये देखो ताई-डाई सलवार ताई-डाई दूपटा फिरोजी कलर का प्lein कमीज और उसके उपर गड़े पर गाट वाड़ा काम है देखिए जरी और गाट का काम हो रखा है गड़े पर पाइपिन है और ये बाजू का काम है ये देखिए ये बाजू का काम है बाजू के उपर भी एक बेल बनी हुई है तो ये सूट बहुत ही सुन्दर है इसकी लुक जो है बहुत अच्छी आ रही है मतलब जितने भी सूट बनवा रहे हैं उन सबसे एक डिफरेंट लुक है क्योंकि जिसमें सलवार और दुपट्टा टाइडाई है कमीज बलेन है ये सूट पड़ेगा मैचिंग के अंदर जिस तरीके से ये बना हुआ है बत्तिस बुट्पदर कलर और इसके उपर बनी हूई है बटरफलाई बटरफलाई का एक हिप और एक घरी के उपर है गलर बहुत प्यारे खिले हूए इसके अंदर लेंडर के अंदर परपल पेर्ट और वाइट का जो कम्बिनेशन है बहुत है बना हुआ है और ये देखिए बाज बहुत ही प्यारा सूट है, टाइण डाइद उपट्टा, क्रेप का कपड़ा, और बटरफ्लाई बने हुई है, यह सूट पड़ेगा आपको तीन अजार में क्रेप के अंदर, अगर आप जूट या उपाड़ा में लेते हो तो उसका रेट हो जाएगा इससे कम, तो क्रेप क अगला सूट है सुरजिंदर का है यह अपनी नंद के लिए करवाई है दो सूट त्यार एक आगया है एक अभी बंड़ना गया हुआ है नेखिए जिगजग जूट का कपड़ा है फिरोजी कलर है और इस पे मिरर का काम हो रख है मिरर जो पांच मिरर बनते हैं सुरजिंदर ने क्या किया तीन मिरर करवा लिए गेरे के उपर यह देखिए तीन गेरे पर हैं फ्रंट के उपर होगी डॉट्स मतलब सीक्वेंस की बुट्टी और एक एक बनवा लिए पोचे के उपर यह पौचे पर आएगा और यह वाड़ा भी पाउचे पर दोनों पौचे के उपर हैं और एक एक फूल करवा लिया बाजू के उपर ये देखो, ये बाजू पर भी, मतलब इस तरह आप डिजाइन को अलग चेंज कर सकते हो, जैसे ये पांच सभी साइड में करवा रहे है, सुर्चिंदर ने क्या करवाया, पोचे बाजू, फ्लावर उतने ही है, डिजाइन वही है, रेट वही है, सिर्फ चेंज कर दी जगा इनकी, ये देखो, और ये हो गया दुपट्टा, राणी कलर का दुपट्टा, कंट्रास्ट में, और इसके उपर सिल्वर कलर की लेस लगा दी, ये देखो, बहुती प्यारा सूट बन गया, सिलाई ओने के बाद में, जो पोचे पर फूल है, उनकी लुक बहुत सुन्दर पर आएगी, ये सूट पड़ेगा आपको 27 का, जिस हिसाब से ये बना हुआ है, पुसित पैटरन में, टाइडाई दुपट्टा करवाओगे तो उसके एक्स्टर लगेंगे, अगला सूट है, प्रॉमिला जी का है, और ये है, दोट वाली उपाड़ा है, रेड कलर है, प् सैम कलर का डूपट्टा, और जो बोलते है, पंजाब ये ऐ देखो, फ्रिल लवाने ही जावटा। वाली कोई भी लेस वोलो इसको ये लेस है तो देखिए सूट का लूप कितना शांदार आ रख है इसका ये सूट है ये दुपट्टा है गेट बहुत अच्छी आएगी इसकी सूट रेडी होने के बाद में तो ये सूट पड़ेगा आपको 3800 का सूट है इस वर्क के साथ आल ये दुपट्टा बेज़ा था उन्होंने और इसके साथ मैंने ये सूट रेडी करवाया है ओफ वाइट कलर के अंदर है डिब्बे वाली सेल्फ है और ये देखो गेरा और बाजु के उपर काम करवाया है जो कलर दुपट्टे के अंदर थे वही कलर इसके अंदर गांट सब्सक्राइब कर देखो गांट बहुत मजबूति के साथ लगा रखी और जो गोटा पत्ती का काम है वो ज्यादा फिनिशिंग के साथ हो रखा है और नीचे गेरे पर पाइप पिन बनी हुई है और ये है बाजु का काम देखो बाजु भी बहुत प्यारी बनी हुई है ल यहां नया काम शुरू किया है brush paint का अगर किसी को design पसंद आते हैं तो करवा सकते हो कपड़ा यह जरूरी नहीं है कि किसी भी कपड़े पे करवा सकते हो बाकी मैंने पहला यह item करवाया है मतलब जूट के उपर, self-wardy जूट में करवाई है ये देखो मुर्यर से है सुमान जी का देखिए brush paint का करवाया है मैंने ये काम front के उपर है ये फूल बने हुए है गाजरी कलर के तोटिया कलर की पति है जो design भेज़ा था सुमान जी ने सेम ऐसा रेडी करवाया है और यह देखिए बाजू पर एक एक फूल करवा दिया और इसी के साथ में वाइट दुपट्टा रेडी करवाया है अगर आप यू चाते हो कि और या जूट के अंदर मदलब जूट में तो बहुत अची लुका रही है इसकी बाकी और कपड़े पे के अंदर है सेल्फ बाड़ा कपड़ा है 2700 का सूट है यह देखिए लुक बहुत अच्छी आ रही है इसकी अगर आप ब्रश पेंट करवाना जाते हो तो वह भी करवा के देंगे तो यह थे आज के ओडर वाड़े प्यारे प्यारे सूट तो आर नजदी का रहे हैं जिनको रहां को सूट रैड़ी करवानी है जल्दी ओर करें क्योंकि जितनी जल्दी ओर करोगे सूट आपके उतने ही जल्दी रैड़ी और होगे यूँ शोच रहेहों कि दस दिन पहले 15 तिन पहले करवा लेंगे तो उस टायम में त्यार नहीं हो पाएंगे मतलब तेओ हार पर सूट रेड़ी होने जरूरी है, इसलिए टाइम से पहले ओडर दे, 20-25 दिन का टाइम लगेगा ही लगेगा हर एक सूट में, तो ऐसी पुनिया पुटिक को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आगे बढ़ाएं और अपने प्या